तो दोस्तों, काफ़ी लंबे समय से टेस्ला का इंतज़ार किया जा रहा है कि वो भारत में आके अपनी manufacturing प्लांट को ओपन करे और चाइना के बजाय made in India Tesla Bharat में बेची जाए। लेकिन अब फ़िलहाल के हालातों को देखकर तो ऐसा लगता है कि टेस्ला भारत में नहीं आएगी। लेकिन ये बात सुनकर आपको बेहद ही ज़्यादा खुशी महसूस होगी कि भारत की सबसे लोकप्रिय company Tata Motors made in India electric vehicle ला रही है, जो कि टेस्ला के टक्कर की होगी। तो जैसा कि हम सब देख रहे हैं कि पिछले कुछ दिनों में tata की तरफ़ से एक से बढ़कर एक लॉन्ग रेंज वाली इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स मार्केट में आ रही है और ये सभी ईवी कारें काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रही है और इसी बात को देखते हुए टाटा मोटर्स अब एक नेक्स्ट लेवल कार को लॉन्च करने वाली है। कल यहाँ पे tata अपनी पुरानी कार के नेक्स्ट लेवल वर्जन को लॉन्च करने वाली है, जिसको इन्होंने नाम दिया है nexon ev max तो इस इलेक्ट्रिक कार में जो फीचर्स होंगे वो अब तक की कोई भी कारों में नहीं देखे गए होंगे ऐसे फीचर्स डालने वाले। साथ ही साथ इसकी जो रेंज है उसे भी बढ़ा दिया जाएगा। इस कार में 437 किलोमीटर की रेंज होगी सिंगल चार्ज पे। तो मैं आपको ये जानकारी के लिए बता दूँ कि जब ये nexon ev max की टेस्टिंग की गई थी तो ये 10 परसेंट सेफर मानी गई है वर्ल्ड वाइड दूसरे गाड़ियों के कंपेयर में। साथ ही साथ इसके फीचर्स दूसरे गाड़ियों के कंपेयर में काफ़ी ज़्यादा एडवांस माने गए। तो कंपनी ने इस नई गाड़ी में नए बैटरी पैक्स को लगाया है ताकि ज़्यादा लॉन्ग रेंज मिल पाए। पुराने वर्जन में 30.3 किलोवाट्स की बैटरी लगाई गई थी। वहीं इस नई गाड़ी जो कि अपग्रेडेड वर्जन है, उसमें 40.5 किलोवाट्स तक की बैटरी देखने मिलेगी हमें। साथ ही साथ दोस्तों, इस गाड़ी की जो मोटर है तो कंपनी का ऐसा दावा है कि वो अब तक की सबसे एडवांस मोटर है जो कि इलेक्ट्रिक व्हीकल में लगाई गई है। साथ ही साथ इस गाड़ी में हमें काफ़ी सारे नए मोड्स देखने मिल जाते हैं। साथ ही साथ इस गाड़ी में लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया गया है। अगर हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बात करें तो सबसे पहले ये सवाल खड़ा होता है कि आखिर हमारी गाड़ी को चार्ज करने में कितना समय लगेगा। तो मैं आपको ये जानकारी के लिए बता दूँ कि ये जो नई नेक्सॉन ईवी व्हीकल है, ये सिर्फ़ 56 मिनट में चार्ज हो जाएगी, जो कि रेंज देगी 435 किलोमीटर की। और ये अब तक की भारत की सबसे फास्ट चार्जिंग वाली ईवी व्हीकल होगी। आने वाले टाइम में भारत में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स काफ़ी लार्ज स्केल पे खरीदी जाएगी। और देश की सबसे बड़ी बड़ी कंपनियाँ जिनमें शामिल है महिंद्रा, tata, ये सब पूरे भारत में अपनी manufacturing यूनिट्स को बना रहे स्पेशली ईवी व्हीकल्स के लिए। इन manufacturing यूनिट्स में बैटरी प्रोडक्शन साथ ही साथ सेमीकंडक्टर की manufacturing की जाएगी। साथ ही साथ ये कार पूरी तरीके से made in india होगी, जिसके कारण हमारे जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स है, उन्हें काफ़ी ज़्यादा बूस्ट मिलेगा। तो दोस्तों, tata के द्वारा बनाई गई इस एडवांस इलेक्ट्रिकल व्हीकल के बारे में आपकी क्या राय मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ मुझे कमेंट सेक्शन में यह भी बताइएगा कि टेस्ला भारत में आनी चाहिए कि नहीं। तो मैं इस चैनल पे भारत की ऐसी अपडेट लाते रहता हूँ। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद।